हां जी क्या हाल चल आपको बढ़िया सा किस्ता बताती हूं जो अब थोड़ देर पहले मेरे साथ हुआ मैं एक दुकान के पास से गुजर रही थी और जिस दुकान में मेरा जाने का कोई रादा नहीं था मैं आगे की और जा रही थी उस दुकान के बाहर खड़े एक पचास पटपन की उमर होगी शायद उन भाई साब की उन्होंने मुझे हवाज लगाई मैडम सुनिए मेरे पास देखे यह उपर मेरी दुकान है मैं यह यह बेचता हूं यह बेचता हूं आपको इसमेते कलर में जाएंगे कुछ उनकी उमर का तकाजा कुछ वो आप उनका कहने का अंदास कह लीजिए मैं गई उस दुकान में यह थोड़ा सा कुछ ले लेते हैं ले सकते हैं तो ले लेते हैं हाँ citrus आदमे है ना अपने घर से चिपसुबा निकलता है ना तो मेरी फकाल से इस कोशिश करने की भाहना के साथ ही निकलता है कि मैं अपने पूरी कोशिश करता हूँ फिर आगे देखते हैं जो किसमत कराए यह होनी चाहिए है ना यह यह बहुत जरूरी जब तक यह है तक सब कुछ सही है सबजियां लगाने वाला जो एक खेला लगाता है रस्ते पे उसुबह अपने घर से निकलता होगा तो यही सोचता होगा ना उसाथ मेरी सारी सबजियां बिक जाए क्या कहते हो महिने के आखिर में आपके खाते में हो 200-200 रुपे और आपको अरजंटली कोई दवाई लेनी पड़े कुछ हो का चलो वो जरूरी भी है आपका दिल कर रहे कि पस या 500 रुपे में हो जाए कुछ पचास कुछ तो बचे मतलब उसे क्या कहेंगे एक आस रखना कहेंगे लिगे जब तक मन के अंदर ये आस कोशिश करने की भावना ये सब तीज़े है ना तब तक सब कुछ सही चल रहा है दुआ है कि आपके अंदर कोशिश करने की भावना ये जजबा ये रहे बाफी उपर वाले के हाथ में है